नमस्कार दोस्तों, आज हम कक्षा दस्वी के भगोल विशे से एक हमारा टॉपिक है, सोईल इरोजन उसके बारे में पढ़ी है तो सबसे पहले हम उसकी परिभाशा जानते हैं कि सोईल इरोजन होता क्या है उसकी परिभाशा, उसके किन कारणों के कारण स्वाइल एरोजन होता है और क्या हम कर सकते हैं कि स्वाइल एरोजन को रोका जा सकते हैं तो पहले हम उसकी परिभाशा जानते हैं तो स्वाइल एरोजन मतलब स्वाइल मतलब मिट्टी, एरोजन मतलब कटाव तो दोनों का मिलाके कहेंगे मिट्टी का कटाव यानि स्वाइल इरोजन उसकी परिभाशा है मिट्टी की उपरी सतर अपनी यतावत इस्थान से हट जाती है उसको हम स्वाइल इरोजन कहते हैं अब उकिन कारणों के कारण हट जाती है तो दो कारण तो उसका भॉगोलिक परस्थितियों पर निर्भर करते हैं जो की हवा है और पानी है एक कारण जो है उसका हम इनसानों के कारण है अब आप सोचों इनसानों के कारण क्यास है तो हम जो दिन प्रति दिन रोड, डैम, बिंडिंगों का निर्मार इस तरीके है जो कंक्रीट का जार बनाते जारे है तिन प्रति दिन उसके कारण सोईल इरुजन होता है तो जो बॉगोलिक परस्थितियों निर्भर है यानि हवा और पानी वो इस तरीके से जैसे हवा है तो हवा जब हवा अपने वेग, इतने तेज वेग से आती है कि मिट्टी के उपरी सती को उड़ा ले जाती है उसका कारण हवा के दौरा ये चीज़ होई, मतलब वायू के कारण पानी, पानी जब बहता है तो पानी अपने सासत किनारों से मिट्टी को हटा ले जाता है वो साथ में बहा ले जाता है इसके कारण ये दो भोगोलिक परिस्थितियां इस कारण अब निर्भर करती है और जैसे कि मैंने आपको इनसानों के दोरा तो कंक्रीट का जाल बनाना ये तो मैंने आपको बताए दिया ये तीन मुख्य कारण है अब हम इनको कैसे रो सकते हैं तो भोगोलिक परिस्थितियां जो हैं हमारे अनुसार तो नहीं चलती है बहुलिक परिस्तितियों जैसे हवा और पानी है तो हवा को हम पेडों की एक चेंड वॉल पतर पेडों का एक हम बाउंडरी टाइप की बनाएं जिससे कि जब हवा अपनी निंतन वेग के साथ चब आती है तो उसकी जो वेग है वो पेडों के कारण टकराने से कम हो जाता है जिससे कारण मिट्टी उतता वेग नहीं मिलता कि मिट्टी उड़ जाए तो हम वायू के कारण जो उसका दुश्प्रभाव हो रहा है, वो हम रोक सकते हैं, दूसरा पानी, पानी जो है हम किनारों में, जैसे बीच हैं, या नदियां हैं, या तालाब हैं, तो हम उनके किनारों में पत्थरों का एक बांडरी बनाएं, पत्थरों की बनाती हैं, आपन pouni pouni mn개, जैसे पाणी उस पर टक्राता है और यथावत इस्थान पर पुनय आ जाता जीसे कारण की नोब वह मिट्टी को काट नहीं पाता तो ऐसे भिट्क को काटता जाएगा खालता जाएगा तो जिसके कारण क्या होगा हैren highly общ की भूमी हैं जिननों पेड़, पौदे, पल, क्रॉप्स, हमारे फसल हैं वो जो हम उगाते हैं वो तो हमारी जमीन कटती चली जाएगी इस कारण से इन दो कारणों से इसके दुश प्रभावकों रोग सकते हैं और जो हमारा समय के साथ-साथ हमें निरतर प्रगती भी करने है हमें डैम, रोड, ब्रेज, जुबी हमारे चीज़ें हमें अपने विगास के लिए बनानी हैं पर उसको रोग सकते हैं कि हम ऐसा कुछ करें कि जैसे दस हम पेड़ काटते हैं किसी चीश को बनाने के लिए तो हम उसका दुगना तिगना उसको लगा सकें यह हम कर सकते हैं और इसके लिए सरकार भी नियुक्त प्रयास करती है ऐसा नहीं है सरकार अपना व्रक्षर उपन कारिकरम भरसाद चलाती है स्वेंग से नी संस्थाइं भी इसमें योगदान देती है और हम एक स्लोगन चलाते हैं कि आपके जिस दिन जनम दिन हो तो आप उस दिन अपना एक पेड़ लगाके जनम दिन बनाएं इस तरीके कि हमारे समाज में नई नई समारो टाइब के आयोजित होते हैं यह तो हमारा था soil erosion अब हम जानते हैं soil conservation क्या है soil conservation जो है मिट्टी का बचाव आप समझ लें पहला था erosion तो मिट्टी का कटाव और दूसरा soil conservation मिट्टी का बचाव जो हमारा erosion के गारण नुकसान हुआ है उसको हम किस तरीके से बचा सकते हैं हमारा conservation है तो conservation के विश्य में भी मैंने आपको समझाया कि वाईयू को हम कैसे रोख सकते हैं तो पेड़ों के एक हम दिवाल बनाकर रोख सकते हैं पानी को हम के दुष्प्रभाव जो हमारी बिट्टी की उपरी सता पर हो रहें तो पत्रों का एक हम जाल बिचा के उसको रोख सकते हैं कि उससे टकड़ा के वापिस पुना यतवात इस्थान पर आ जाए और हम अपना विकास के लिए जो हम मनुष्य नों इनसां की निर्मान कारे कर रहा है कंक्रीड का जाल मना रहा है उसको हम पेड़ों के दौरा लग कर दो